Hello everyone, welcome to my channel. आप सभी का स्वागत है shreamritas kitchen में। आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ modak. गणपति बप्पा को modak बहुत पसंद है, तो आप लोग इस गणेश चतुर्थी पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे उम्मीद है आप लोग को वीडियो बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। modak बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में डेढ़ कप दूध लिया है हमने। मैंने यहाँ पे गाय का दूध लिया है, आप चाहें तो फुल फैट मिल्क भी यूज कर सकते हैं। और अब इसे हाई फ्लेम पर तीन से चार उबाल आने तक पका लेंगे। हाई फ्लेम पर दूध बहुत जल्दी रिड्यूज हो जाता है। तो तीन से चार उबाल आ चुका है दूध में। आप देख सकते हैं पहले से दूध गाढ़ा लग रहा है, तो इसे इतना ही गाढ़ा रखना है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। तो अब दूध में दो कप मिल्क पाउडर ऐड कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे नेस्ले का मिल्क पाउडर लिया है। नेस्ले के मिल्क पाउडर में चीनी ऑलरेडी मिक्स होता है, इसलिए चीनी नहीं डालेंगे। अगर आप सिंपल मिल्क पाउडर ऐड कर रहे हो तो उसमें आधा कप चीनी ऐड कर सकते हैं। तो अब हाई फ्लेम पर ही लगातार चलाते रहेंगे ताकि लम्स न पड़े। तो देखिए हमने इसे लगातार चलाया है और बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं पड़ा है। मिल्क पाउडर का मावा बहुत जल्दी तैयार हो जाता है। तो अब इसमें एक चम्मच घी ऐड कर लेते हैं और घी डालने के बाद हाई फ्लेम पर ही दूध को गाढ़ा होने तक चलाते रहेंगे। तो बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाएगा। आप देख सकते हैं पहले से गाढ़ा हो गया है। तो अब हम गैस का फ्लेम लो मीडियम कर देते हैं। लो मीडियम फ्लेम पर इसे गाढ़ा होने तक पका लेंगे। तो मावा तला छोड़ने लगा है, इसे और गाढ़ा कर लेते हैं। तो देखिए मावा तैयार हो गया है, तला छोड़ दिया है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और आधे मावे को प्लेट में निकाल लेते हैं। दो तरह का modak तैयार करेंगे, इसलिए आधे मावे को प्लेट में निकाल लेंगे और इसे 75% तक ठंडा होने देंगे। 75% ठंडा होने के बाद ही modak तैयार करेंगे। और बचे हुए मावे में एक छोटा चम्मच कोको पाउडर ऐड कर लेते हैं। मावा गर्म है इसलिए गैस का फ्लेम बंद ही रखें और कोको पाउडर को मावे में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो कोको पाउडर मावे में अच्छे से मिक्स हो गया है। तो इसे भी प्लेट में निकाल लेंगे और दोनों ही मावा 75% ठंडा हो गया है। तो अब modak तैयार कर लेते हैं। तो छोटा सा लोई लेंगे, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं लेना है, छोटा ही लेना है। और इसे हाथों से अच्छे से दबाते हुए चिकना कर लेंगे। बिल्कुल भी दरारे नहीं होना चाहिए। अगर modak पे दरारे होंगे तो अच्छा नहीं बनेगा। तो अब इसे हम अच्छा सा शेप दे देते हैं modak का। तो बिना सांचे का ही modak तैयार करेंगे, बहुत ही अच्छा modak तैयार होगा।
तो इसे हमने अच्छे से चिकना कर लिया है। देखिए modak का शेप दे दिया है, बिल्कुल भी दरारें नहीं है मावे के ऊपर। और अगर हाथों पे चिपक रहा हो मावा तो हाथों पे घी या तेल लगा सकते हैं। और अब इसके ऊपर हम टूथपिक से अच्छा सा निशान बना लेंगे तो बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि बिना ये सांचे का बना हुआ है। बहुत ही अच्छा modak तैयार हो जाएगा और ऐसे ही सारे ही चॉकलेट का modak तैयार कर लेंगे। देखने में जितना अच्छा लग रहा है, खाने में उतना ही अच्छा लगता है। तो अब हम सिंपल modak भी तैयार कर लेते हैं। तो उसका भी छोटा सा लोई लिया है और उसे अच्छे से चिकना कर लेंगे। तो ये भी अच्छे से चिकना हो चुका है और इसे भी modak का शेप दे देते हैं। तो वाइट मावे का भी हमने अच्छा सा शेप दे दिया है और इसे भी टूथपिक से निशान लगा लेते हैं। टूथपिक पे थोड़ा सा घी लगा लें जिससे कि टूथपिक मावे में चिपकेगा नहीं। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है। ऐसे ही सारा modak तैयार कर लेंगे। तो मुझे उम्मीद है आप लोग को वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। और अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।